बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। You are watching Amna's YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक जो है वो प्रीवियस टॉपिक से थोड़ा सा डिफरेंट है। आज हम डिस्कस करेंगे टाइम पर। टाइम पर डिस्कस करने से पहले सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी न्यू आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस ईजिली मिल सके। चलें प्रॉपर आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अभी आपको आपकी स्क्रीन पर एक क्लॉक नज़र आ रही होगी जिसको उर्दू में जो है वो घड़ी कहते हैं। इंग्लिश में जो है दीवार पर लगाने वाली घड़ी को कहते हैं वॉल क्लॉक, और जो आप हाथ पर बांधते हैं, अपनी रिस्ट पर बांधते हैं, उसको हम कहते हैं रिस्ट वॉच। फाइन। तो मैं आज डिस्कस करूंगी टाइम पर। टाइम आपको पता है, आप उर्दू में हम हमसे कोई टाइम पूछता है तो हम कहते हैं पौने बारह, पौना एक, डेढ़, दो, इस तरह के टाइम हम उर्दू में जो है वो लेते हैं। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि टाइम जो है अगर आपने किसी को बताना हो इंग्लिश में तो आप किस तरह से बताएंगे। चलें जी, अभी आप देख सकते हैं क्लॉक। इस क्लॉक को हम चार हिस्सों में डिवाइड करते हैं। आप देख सकते हैं अभी अपने स्क्रीन पर इन चार हिस्सों को हम इंग्लिश में कहते हैं क्वार्टर। फाइन। अगर आप क्वार्टर की डेफिनेशन देखें तो quarter is one out of four parts. ठीक है, चार पार्ट होते हैं घड़ी के, उन पार्ट को जब हम डिवाइड करते हैं तो हर पार्ट को हम कहेंगे क्वार्टर। अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये चारों हिस्से। साथ में आपको ये भी पता है कि एक घड़ी के जो है वो एक स्मॉल हैंड होती है, छोटी हैंड होती है। ठीक है, देख लें आप अपनी स्क्रीन पर, जिसको आप मिनट्स हैंड कहते हैं। एक होती है बड़ी बड़ी सुई होती है जिसको आप कहते हैं इंग्लिश में बिग हैंड और आवर हैंड भी कह सकते हैं, जो कि घंटे के हिसाब से चलती है। फाइन। आई थिंक आपको क्वार्टर जो है वो अच्छी तरह से क्लियर हो चुका होगा कि एक क्लॉक को जो हम फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो हर पार्ट उसका जो है वो क्वार्टर कहलाता है। फाइन। जब आपकी जो है वो स्मॉल हैंड जो है वो ट्वेल्व पे होती है, अब हम बारह के हिसाब से बात करेंगे, ट्वेल्व ओ क्लॉक के हिसाब से, ठीक है। अगर आपकी स्मॉल हैंड ट्वेल्व पे हो और बिग हैंड जो है वो थ्री पे हो तो ये आपका क्वार्टर जो है वो गुजरता है। आप इसको कहेंगे इंग्लिश में क्वार्टर पास्ट ट्वेल्व। फाइन। इसी तरह जब बिग हैंड जो है वो सिक्स पे चली जाती है तो ये टाइम जो है वो हाफ आपका जो है वो पास हो जाता है। आप इसको कहेंगे हाफ पास्ट ट्वेल्व। हम यहाँ पर जो है वो ट्वेल्व के हिसाब से ही बात करेंगे, ठीक है। फिर जब आपकी जो है वो स्मॉल हैंड ट्वेल्व पर ही रहती है और जो बिग हैंड होती है वो नाइन पे जाती है तो आप उर्दू में तो इसको कहते हैं पौने बारह। इंग्लिश में बताना हो तो आप इसको कहेंगे क्वार्टर टू ट्वेल्व। फाइन।
इसी तरह जब नाइन के बाद जो बिग हैंड होती है वो जब ट्वेल्व पे जाएगी, ठीक है, तो ऑब्वियसली जो ट्वेल्व पे जो स्मॉल हैंड थी वो वन ओ क्लॉक पे चली जाएगी, ठीक है। आपका वन आवर जो है वो कंप्लीट हो जाता है। आप इसको कहेंगे one o'clock. Fine, I think आपको आज का टाइम जो है वो अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। इसी तरह अगर आपने किसी स्टूडेंट को बताना हो, यानी किसी छोटे से बच्चे को बताना हो, ज़्यादातर छोटे बच्चों का मसला होता है उनको टाइम समझ नहीं आता, तो आपने उनको समझाने के लिए क्या करना है कि उनको फाइव का टेबल मेमोराइज़ कराना है, ठीक है। अगर आप उनको फाइव का टेबल मेमोराइज़ करवा देंगे तो वो टाइम इजीली जो है वो बता पाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसी ट्वेल्व को अगर ले लूँ तो अगर आप उनको आपने ऐसे बताना है कि बेटा अगर आपकी स्मॉल नीडल जो है वो ट्वेल्व पे जाती है और बिग नीडल जो है वो थ्री पे जाती है, तो आपने करना ये है कि फाइव का टेबल मेमोराइज़ करना है। फाइव का टेबल जितने भी आपकी जो है वो बिग हैंड होती है उस पर आपने टेबल पढ़ लेना है। फ़ाइन, जैसे थ्री पे आपकी नीडल है तो आपने उनको बताना है कि स्मॉल जो नीडल है उसको उसी तरह रहने देना है और फाइव का टेबल जितने पे बिग हैंड होती है उस पर फाइव का टेबल पढ़ लेना है। यानी थ्री पर जो है वो बिग नीडल है तो मैं कहूँगी फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री, बेटा फाइव को थ्री टाइम्स करो, क्या आता है फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो ट्वेल्व होकर फिफ्टीन मिनट्स हो गए हैं। फ़ाइन, इस तरह आप जो है वो बच्चों को टाइम सिखा सकते हैं। I think आपको मेरा आज का लेक्चर जो है टाइम पर जो था वो इजीली जो है वो क्लियर हो चुका होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। And thanks for watching my video.